नमस्कार मित्रों, और एक नई विज्ञप्ति यहाँ पे जारी की गई है। प्रेस विज्ञप्ति जो आई है उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की तरफ से, Uttarakhand subordinate service selection commission. और चार तारीख की ये विज्ञप्ति है, प्रेस विज्ञप्ति, जिसमें सोलह फरवरी की जो वन आरक्षी परीक्षा होनी है उसके बारे में डिटेल्स दी गई हैं कि उसके प्रवेश पत्र जारी कर दिए गए हैं। आप लोगों ने, बहुत सारे अभ्यर्थियों ने डाउनलोड भी कर दिए होंगे। उसके अलावा कुछ जानकारियाँ यहाँ पे और है, क्योंकि परीक्षा जो होनी है 16 फरवरी 2020 रविवार के दिन होनी है और ये परीक्षा इस बार दो पालियों में होनी है। पहली पाली जो सुबह होगी 10 से 12 बजे की पाली, और जो दूसरा जो शिफ्ट होगी, दूसरी पाली जिसे हम कहते हैं, शाम को दो से चार बजे के बीच में होगी। और क्योंकि ये वन विभाग के अंतर्गत वन आरक्षी के पदों के लिए, जिसे forest guard भी हम कहते हैं, उसकी लिखित परीक्षा है और इसकी जो परीक्षा है ये सभी तेरह जनपदों में आयोजित हो रही है। एक लाख छप्पन हज़ार छियालीस अभ्यर्थी यहाँ पे आ, उनके प्रवेश पत्र उन्होंने जारी कर दिए हैं और ये सब आयोग की जो वेबसाइट है W W W dot S triple S C dot U K dot G O V dot in पर अपलोडेड है, तो आप वहाँ से अपने प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकते हैं। ये जो परीक्षा है इसमें कितने कितने अभ्यर्थी अप्लाई कर रहे हैं, क्योंकि आपको पता है हर डिस्ट्रिक्ट से लोगों ने अप्लाई किया है, तो हर कोई जानना चाहता है कि हमारे जनपद से कितने लोगों ने अप्लाई किया हुआ है। तो थोड़ा सा हम उसके बारे में भी नज़र डालेंगे। तो यहाँ पर हम देखते हैं, अगर हम सबसे पहले garhwal मंडल को देखें तो देहरादून में आप देख सकते हैं लगभग अड़तीस हज़ार एक सौ सत्रह अभ्यर्थी हैं, जिसमें उन्नीस हज़ार पहली पाली में और उन्नीस हज़ार दूसरी पाली में परीक्षा देंगे और छत्तीस परीक्षा केंद्र यहाँ पे बनाए गए हैं। ऐसे ही हरिद्वार में दस हज़ार पहली पाली में और दस हज़ार चार सौ अट्ठावन और दस हज़ार चार सौ चौंतीस दूसरी पाली में, कुल बीस हज़ार आठ सौ बयानबे। पौड़ी garhwal में कुल मिला के सात हज़ार चार सौ एक अभ्यर्थी हैं। टिहरी से पाँच हज़ार चार सौ पैंतीस हैं, चमोली से सात हज़ार आठ सौ तैंतालीस हैं, रुद्रप्रयाग में चार हज़ार दो सौ इकसठ हैं और उत्तरकाशी से आठ हज़ार एक सौ तिरासी है। कुल मिलाकर के देखें तो कुल एक सौ तेरह परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं और बयानवे हज़ार एक सौ बत्तीस अभ्यर्थी जो हैं जो garhwal मंडल से इस परीक्षा में प्रतिभाग करने वाले हैं। इसके बाद हम देखते हैं कुमा जो kumaon मंडल हैं, यहाँ पे जो अभ्यर्थी हैं कैसे कितने कितने अभ्यर्थी हैं। तो हम देखते हैं सबसे ज़्यादा अभ्यर्थी दस हज़ार तीन अभ्यर्थी आपके नैनीताल में पहली पाली और नौ हज़ार नौ सौ अस्सी दूसरी पाली में, कुल मिला के उन्नीस हज़ार नौ सौ तिरासी अभ्यर्थी जो हैं नैनीताल जनपद में परीक्षा देंगे, जिसमें बीस परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। नौ हज़ार छः सौ उनपचास अभ्यर्थी अल्मोड़ा जिले से परीक्षा देंगे। आठ हज़ार चार सौ इक्यावन अभ्यर्थी पिथौरागढ़ में परीक्षा देंगे। चार हज़ार एक सौ छियालीस अभ्यर्थी जो है वो चंपावत में परीक्षा देंगे और तीन हज़ार नौ सौ छियासी अभ्यर्थी बागेश्वर में परीक्षा देंगे। उधम सिंह नगर में सत्रह हज़ार छः सौ निन्यानवे अभ्यर्थी परीक्षा देंगे। कुल मिलाकर के तिरसठ हज़ार नौ सौ चौदह अभ्यर्थी जो हैं वो kumaon मंडल से प्रतिभाग करेंगे और पिचहत्तर परीक्षा के केंद्र वहाँ पे बनाए गए हैं। तो अगर हम देख लें कि कुल संख्या की अगर बात करते हैं तो कुल परीक्षा केंद्र जो हैं एक सौ तेरह वहाँ और पिचहत्तर यहाँ पे, तो उसका दो दो शिफ्ट में होना है, तो कुल मिला के तीन सौ छिहत्तर परीक्षा केंद्र जो कि यहाँ पे इन्होंने दिखाया हुआ है, थ्री सेवेंटी सिक्स जो हैं। और कुल अभ्यर्थी जो हैं, यदि हम दोनों मंडलों के अभ्यर्थियों को जोड़ दें तो हमारे पास निकल के आता है एक लाख छप्पन हज़ार छियालीस अभ्यर्थी जो हैं। तो लगभग डेढ़ लाख अभ्यर्थी यहाँ पे इस परीक्षा को मैं प्रतिभाग करने जा रहे हैं। कुछ अभ्यर्थी हो सकता है अनुपस्थित रहें, लेकिन ये मान के चलिए कि एक लाख पचास हज़ार अभ्यर्थी इस रिटर्न रिटर्न परीक्षा को देने आ रहे हैं। और इस रिटर्न परीक्षा को देने के बाद में, क्योंकि मेडिकल इसमें बाद में होना है, तो काफ़ी बड़ा कंपटीशन यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो ये इन्फॉर्मेशन थी forest guard की परीक्षा को लेकर के। और जिन अभ्यर्थियों ने प्रवेश पत्र डाउनलोड नहीं किए हैं वो अपना प्रवेश पत्र डाउनलोड कर दें और अपनी तैयारियों को जारी रखें। क्योंकि तैयारियों की हमने पहले भी बात की थी, syllabus की बात की थी, एक स्पेशल वीडियो उसके लिए बनाया गया है, आप देख सकते हैं हमारे चैनल में जा कर के कुछ दिनों पहले हमने पूरे वीडियो को डिटेल में यहाँ पे डाला हुआ है कि क्या-क्या परीक्षाएँ यहाँ पे आनी है, क्योंकि वो कॉमन पेपर है UKSSSC का और जिसे forest guard में भी लागू किया गया है। उसमें आपको सबसे पहले जो सामान्य हिंदी है, हिंदी के अलावा आपको जनरल स्टडीज़ है और उत्तराखंड है, तो ये तीन चीज़ें आपको ज़रूर पढ़नी है और इन तीनों की आप तैयारियां प्रारंभ करें। सामान्य हिंदी में आप व्याकरण पढ़ें और हिंदी के जो भी आधारभूत तत्व हैं उनके बारे में ज़रूर पढ़ के जाएं। उत्तराखंड के बारे में आप पूरा पढ़ लें। जनरल स्टडीज़ में थोड़ा बेसिक रूप से आपको हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमी, पॉलिटी इत्यादि आप पढ़ लें। इसके अलावा उत्तराखंड का कल्चर और ये तमाम जो चीज़ें हैं उसको आप पढ़ के जाएंगे, तैयारी करके जाएंगे। तो ये तमाम जो चीज़ें हैं इस परीक्षा में उपयोगी और कारगर सिद्ध होंगी। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मैथ रीजनिंग भी आप थोड़ा बहुत तैयार कर लें, दस बारह नंबर का वो भी यहाँ पे आएगा। और बाकी कोई डाउट आपको है तो आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं और आगे भी कोई इन्फॉर्मेशन ऐसी आती है तो हम भी आप तक पहुंचाने का प्रयत्न करेंगे। और आपको इससे रिलेटेड कोई ट्यूटोरियल चाहे और आप चाहते हैं कि हम इसकी क्लास आपके लिए लेके आए तो आप डिमांड करिएगा किन टॉपिक्स पे आप चाहते हैं हम वीडियो बना के लाएं, ताकि हम एक समग्र अध्ययन आपके सम्मुख पेश कर सकें जो कि सभी अभ्यर्थियों के लिए लाभप्रद सिद्ध होगा। तो thank you very much, आपने इस तत्परता और तल्लीनता से इस वीडियो को सुना। आप संयम बनाए रखें, अपनी तैयारियों को जारी रखें। हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक हम पूरी एनालिसिस के साथ पहुंचाएं। और आपको उसका प्रॉफिट मिल सके। तो आगे भी हम और बहुत सारे जो उत्तराखंड में और नेशनल लेवल पे जो भी पोस्ट निकलती हैं उनके संबंधित सब जानकारियाँ और जो भी चीज़ें होती हैं वो सब हम वीडियो बना के आपके सामने पेश करते हैं, तो वो भी आपको यहाँ पे मिलती रहेंगी। तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें यदि आप इससे लाभान्वित होते हैं। और फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।